राजस्तार में मंत्री मंदल के गठन को लेकर बड़ी खबर है गुरुवार को हो सकता है मंत्री मंदल का गठन करीब देड़ दर्जन विधायक बन सकते हैं मंद्री 12 काबिनेट मंद्री 6 राज्य मंद्री शपत ले सकते हैं क्योंकि अब ये countdown शुरू हो गया है और जैसा कि आपको भी बता रहे थे कि मुखे मंत्री दिल्ली जा रहे हैं तो दिल्ली जाएंगे जो मंत्री मंदल है उसको लेकर चर्चा भी होगी और ये हो सकता है कि गुरुवार को मंत्री मंदल का गठर हो जाए करीब डेर दर्जन विधायक शपत ले सकते हैं और इसमें 12 कैबिनेट मंत्री हो सकते हैं और तमाम नाम भी इसमें शामिल हो सकते हैं जैसे कि बताया जा रहा है कि पहली बार के विधायक ये जो युवा हैं उनको आगे तरजी दी जा सकती है तो ये फिलहाल कयास से लेकिन कि किसे आगे दिया जाएगा मंत्री मंडल में जग है किसे दी जाएगी मंत्री पद किसे दिया जाएगा किसे जम्मेदारियां दी जाएगी ऐसे तमाम सवाल है लेकिन इसी के साथ ये सवाल भी कि आखिर मंत्री मंडल का गठन कब होगा गुरुवार को लगबग ये माना जा र कि अगले जिन 11 वजे से शुरू होती है लेकिन इस बार विदान सभा की जब कारेवा याज इस्थागित हुई तो वो कर दाई वजे के लिए इस्थागित हुई है और इसा बताया जारा है कि करीब जो है मंत्रियों की सूची लगबत तयार कर लिए और प्रदम चरण में करीब अठारा मंत्रियों को शपद दिलाने का कारीकरम है और उसके अंदर संभावत है बारा कैबिनेट और छे राज्या मंत्री हो सकते है लेकर अभी जो खबाराई कि मुख्य मंत्री दिल्ली जा रहे हैं तो अगर वो कल दिल्ली जाते हैं तो क्या यह संभव हो पाएगा कि कल मंत्री मंदल का गठन हो जाए कि मुख्य मंत्री जाएंगे या नहीं जाएंगे अभी पहले उसके साथ जाने का कारीकरम है लेकिन ऐसा खबरे हैं कि वो संभावत हैं लेकिन अभी मेरी कि मुख्य मंत्री मंत्री मंदल का गठन हो सकता है तो अब जाएंगे यह संभावना एसी है कि गुरु आरफ को मंत्री मंदल का गठन हो सकता है अगर ऐसा होता है सुधाशु जी तो कल तो पर धाई बजी तक के लिए विधान सभा की कारेवाई को इस्थगित किया गया है तो क्या धाई बजे बाद मंत्री मंदल भी विधान सभा में नज़र आ सकता है या यह देर शाम तक की कवायद होगी कि अपन सब कड़ियों को जोड़ के मीरे वे काना कि कड़ी से कड़ी जोना रहूं कि इसी कड़ी से कड़ी को जोड़ रहा है कि जब आव तो पर विधान सभावना ऐसी बन सकती है कि कल बारा वजे से लेके और दो बजे के बीच गे मंत्री मंडल गठन हो जाए झाब कि अग्या है